जैसे जीवन और मरण हैं वैसे ही है पाप और प्रायश्चित रात्री भूज के लिए कुछ बुद्ध जीवियों का समू इकत्रित हुआ था उसी दोरा ने एक चर्चा चल पड़ी कि जीवन में किये हुए पापों का प्रायश्चित कितना जरूरी है किसी ने कहा कि ये मानसिक शान्ती के लिए बहुत जरूरी है तो किसी ने कहा कि आधुनिक समाज के ताने बाने में समायोजित नहीं होता चर्चा जितनी कहराती गई उतनी ही उलच्टी भी गई कोई एक मत न बन पाया कि आखिर पापों का प्रायश्चित करना कितना जरूरी है इस पर भोज में आमंत्रत एक वरिष्ट अधिभक्ता से पूछा गया आपका क्या मानना है वकील साहब आपके विचारों से हम सभी सहमत होंगे नाग पर नीचे खिसकाय चिश्मे को उंगली से उपर चड़ाते हुए वकील साहब ने कहा ये कितना जरूरी है ये समझने के लिए एक वाख्या आप सबसे साजा करता हूँ और निर्णे आप पर छोड़ता हूँ इस बात को वर्षों हुए चले हैं खेतों में महनत मजदूरी करते करते चमडी का रंग कब श्वेत से शाम हुआ ये बंदनी को याद ही नहीं था पूरे चौदै वर्ष हो गए थे इन चौदै वर्षों में क्या-क्या बदला ये पूछिये कि क्या-क्या नहीं बदला गाउ शहर हुए पैदल सडकों पर मोटर गाड़ियां दोडने लगी जूट सच बना 24 की बंदनी 38 की हुई और उसके चेहरे की चुरियां 50 की दूर से देखो तो हाड मास का पुतला पर उससे पूछो तो फर्क भी न पड़े मानो शरीर नश्वर है और उसकी सुन्दर तक शनिक है इस बात का ग्यान जैसे इस निर्बोत को ही होगा सुभा के सूरज से चो बंदनी की सांसें भागती होंगी वो शायद ढलते सूरज के साथ ही कुछ आराम पाती होंगी खेतों का कर्ज चुकाते चुकाते कब शंगार मिट्टी मिट्टी हो गया ये ब्योरा भी किसी खाते में दर्ज नहीं खेर समय कैसा भी हो बीटता ही है 14 वर्ष पहले का दिन आज भी कभी कभी आँखों के सामने तैर जाता है उस दिन घर पर मातम सपहला हुआ था विशुचीत बाबू प्रायश्चित करना चाहते थे मगर जब पूछो किन पापों का तो कुछ नहीं बताते सिर्फ कहते 30 की उम्र तक कुछ पाप न की होंगे मैंने हट पर अड़े थे और प्रायश्चित भी क्या घर का त्याग सांसारिक जीवन का त्याग भिक्षा मांग कर जीवन यापन करेंगे और जो कोई पूछे कि तुम्हारे पीछे बंदनी और 4 साल की तुम्हारे बेटे का क्या होगा तो लंबी सांस छोड़ते हुँ कहने लगे थे सब अपने जीवन का सोख और दुख लिखवा के लाते है सबने पूछा और जो तुम इनके भाग में दुख लिख लिख रहे हो उनका क्या जल्ला कर कहने लगे मैं कुछ नहीं लिख रहा सब विधाता का केल है बंदनी ने रोते हुए कहा था मेरे लिए ना सही अपने सपूत के लिए ये हट छोड़ दो विशुचीद बाबू ने जड़कते हुए कहा था मेरा रास्ता छोड़ो प्रायश्चित का मेरा ये फैसला अटल है हताश होकर बंदनी कहने लगी थी ब्याह ही क्यों किया था ये ख्याल पहले ना आया क्या ये पाप नहीं इसका प्रायश्चित कौन करेगा विशुचीद बाबू बिना कोई उत्तर दिये चले गए थे और पीछे छोड़ गए थे खेतों का कर्ज और अपनी जिम्मेदारियां वो दिन था भागे ने ऐसा मों फेरा कि बंदनी के जीवन में बसंत कभी आया ही नहीं जीवन का सूरज ऐसा भटका की सवेरा कभी हुआ ही नहीं दिन दिन भटकी राद राद जागी खून पसीना एक हुआ शंगार कोईला हुआ और हथेलियां पत्थर हुई दस की आयू में बेटे की मृत्यों में भी ठीक से नरूप आई थी मानो आखों से सारे आंसों सूप चुके थे पर समय कहां ठिकता है एक जगे श्री राम का बनवास भी तो समाथ हुआ था एक दिन बंदनी के कच्टों का दौर भी अब खत्म हुआ लगता है चौदै वर्षों का तब समाप्त हुआ है शिष्य ने समाचार सुनाया माता पूरन मासी के दिन महाराज पधारेंगे अब उनकी कठिन तपस्या समाप्त हुई सालों पहले उनके आगमन पर मठाचारे ने महाराज नाम दिया था उन्हें वो तो हम जैसों के किरण पुण जहें बड़ा तब किया है उन्होंने अब जाकर प्रायश्चित पूर्ण हुआ है उनका बंदनी एक टक सुनती रही बिना किसी भाव के मन में असंग के प्रश्णों ने एक एक जन्मली आओ जैसे एक दम से निकल पड़ा उसकी मौँ से प्रायश्चित पूरा हुआ? पूरन मासी के दिन श्वेद पी दुपस्त्र धारन किये विश्वजीत बाबू पधारे साथ में कुछ शिश्चियों की मन्डली थी सब प्रायश्चित करने वाले मालूम होते थे एक जैकारा हुआ पूरे गाउं में एक उस्वज़ा हट थी चौदै वर्षों बाद विश्वजीत बाबू ने दर्वाजा खट-कटाया बंदनी ने दर्वाजा खोला बंदनी को सामने पाते ही विश्वजीत बाबू बोले चौदै वर्ष हो गये बंदनी मैंने प्रायश्चित कर लिया है बंदनी ने विश्वजीत बाबू की आँखों में आँखें डाल कर उत्तर दिया प्रायश्चित या बाब